आज भी आपको स्खाऊंगी कि पोटली बटन कैसे बनाते हैं इसके लिए हमने फ्राब्रिक लिया है तिन साइस का थ्रड ले लिया है अब हमने बड़े साइस का मोती लिया है अगर आप थर्मकोल की गोलियों भी यूज करने चाते हो तो भो भी कर सकते हो मगर वो प्रेस के भाग फिस जाती है इसके लिए हम मोती का यूज कर रहे हैं मोती को फ्राब्रिक के बीच मे अची तरह से फकड कर ठेल को इसकी परर पलप पक़र करेंगे अची तरह से कसकर लपीटिंगे लपेटने के बाद इसकी end में इसको पका कर देंगे ताकि ये बाद में निकलेना एक तो इसका ये तरिक्व हो गया अब इसके बाद इसको कट करेंगे इस तरह का हमारा पोटली बटन बन चुका है अब इसके बाद हमने same size का फिर से fabric लेना है फाब्री के बीच में ऐसे मोती को लगाकर घुमा देना है फाब्री को अब इसके बाद हमने एक बाबिन ली है पोटली बटन के पीछे वाली side वाले फाब्री को इस तरह से बबिन के बीच में सका देना है और कप्रिकों पीछे वाली साड में अच्छी तरह से खीचेंगे तो उपर वाली साड में हमारा कोटली बटन अच्छी तरह से कसकर त्यार हो चुका है अब इस कोटली बटन के साड में अच्छी तरह से धागे को लपेटेंगे कसकर फिर एंड में हम पक्ता धर के गाट लगा देंगे जिससे कि हमारा पोटली बटन त्यार हो चुका है पक्ता धर्नी के बाद जो हमारा वेस्ट फैप्रिक है थोड़ा सा हम इसके बीच में से कट कर देंगे इतना नहीं रखेंगे आप इन दो तरीकों से पोटली बटन को बना सकते हो अच्छी लगे हमारी वीडियो तो लाइक करते चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को भी प्रेस कर ले जिससे की हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिकेशन आपको मिलते रहेगी बाई बाई